जैसीरीराम देखिए सुन्दरकांड का पाठ हमने आपको सोट के अंदर ही प्राई 90% सुनाया बाकी कुछ चंद वगेरा ये आने की वज़े से थोड़ा सोट को छोड़के थोड़ा वीडियो में दिया पर वो राम का ये जो रामचरित मानस में सुन्दरकांड है तो इसका पार्ट करने से आदमी बलसाली बनता है और जहां सुन्दरकांड की आवाज गुंजती है वहां कहिए दूर दूर तक कोई गलत काम नहीं होता कोई जादू टोना कोई कुछ नहीं होता एक इसका जो गेरा बनता है सुरक्षित गेरा सुन्दरकांड के पार्ट का वो पार्ट कराने वाले का पार्ट करने वाले का पार्ट को सुनने वालों का जो भी कुटंब कबीला है उनकी रक्षा कवच का काम करता है सुन्दरकांड इसलिए हर घर के अंदर मैंने में एक आद दफ़े सुन्दरकांड का पार्ट आप लोग करें तो मुझे अतिहार सोगा दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने बहुत मैनत तो मेरी बहुत हुई है फिर भी जो रात और दिन रामायन के अंदर लेन रहते हैं जैसे संत शिरोमनी राम बद्राचारी है और इस तरह कहीं एसे आपको मिलेंगे जिनको कंठस्त ये तो क्या सुन्दरकांड पूरी रामायन तक उनको कंठस्त याद है हम देखो एक डॉक्टर और इस तरह से हमारा इतना अभ्यास नहीं है तो हमें ये अच्छी तरह से मालूम है कि कहीं न कहीं हम से छोटी मोटी तुरूटी होई है इसमें कोई दोराई नहीं हालांकि हमने हाथो हाथ पकड़ के सुदारी फिर भी गलती रही जाती है तो आप हमें समा कीजिएगा कोई इस तरह का कमेंट्स नहीं करें हम खुद कबूल करते हैं कि हमसे कहीं न कहीं गलती जरूर होई है क्योंकि सुन्दरकांड अपने आप में एक विशेस्ता ले हुए है इसको छोड़ते हुए हमारा जी बहुत दुख पारा है अब हम सुन्दरकांड का अंतिम जो चंद है वो आपको सुना करके और प्रभु शिरी राम को हम पढ़नाम करके हम बिदा लेंगे हम और भी आगे आपको सुनाते रहेंगे जब तक सुरी राम की किर्पा हमारे उपर रहेगी सुरी बदरंग बली की किर्पा हमारे उपर रहेगी तो हम दुख के अंदर सुख के अंदर हर परिष्टिती के अंदर आपको हम सुनाएंगे अब इसका चंद है वो आप सुनिये निजभवन गवनेव सिंदू शिरीर गुपती ही यह मत बायेव ये चरित कली मलहर जथामती दास तुलसी गायेव सुक भवन संसे समन दवन भिशाद रगुपती गुन गना तजी सकल आश भरोश गाम ही सुने ही संतत सत्मना शकल सुमंगल दायक रगुनायक गुनगान सादर सुनीत तरही बवसिंदू बीना जल जान मास पारायन चोवीश वाज बिस्राम हमने आपको जैसा ये बुक्स का भी सहारा लिया क्योंकि इसमें अक्सर महिन ज्यादा होते हैं और किताब में मोटे होते हैं तो इस तरह से हमने आपको सुनाया है और एक बार पुन्य हम आपसे कोई तूटी हमसे रही है तो हमें माप करें समय इसलिए लगा कि हमने चोपाई को चोपाई के राग में गया है और एक जगे हमने इसको क्लासिकल राग के अंदर भी कुछ दोहे दिये हैं अगर आप बताएंगे कि यह कोई से राग पर दिये तो हम बहुत अपने आपको करताद समझेंगे बोलो श्री राम की जये राजा राम की जये पवन पुत्र हनुमान की जये और मेरे राम लला की जो मुस्कुराहत आखें टपका करके जो वो मुस्कुराते हैं काली पत्थर की मूर्ती के अंदर हमें ऐसा लगता है कि हम अयुद्य के अंदर ही भगवान के सामने ही बेटे हैं हमें ऐसा मैसूश ही नहीं होता कि हम बहुत दूर हैं बिल्कुल मैसूश नहीं होता है हमारे रिदे के अंदर हैं हमें यह लगता है और एक बार फिर मैं प्रात्ना करता हूं कि पूरा विश्व सांती मैं रहे भगवान राम हनुमान जी और उनके जो भी देवी देवता जिन जिन के हैं वो सभी सक्ति साली हैं कोई भी कहीं कोई कमजोर नहीं इश्वर ने ये पांच अंगुली अपने को दिया अब मैं आपको बताता हूं कहीं लोग सोचते हैं कि ये पांचों में भगवान ने फरक रख दिया फरक रखा ना अंगुल्टा छोटा दे दिया ये उससे बड़ी दे दि और इदर वाली और छोटी दे दि तो भगवान अगर चाहते तो वो हाथ की सारे अंगुलियों को एक जितने लंबी ही बना सकते थे उनके पास कोई मटेरियल की कमी नहीं थी लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया उन्होंने की मनुष्य को पर्षूई लोग पर भेज रहे हैं और ये वहाँ जाकर के परिश्रम करेगा स्रम करेगा मेहनत करेगा मजदूरी करेगा तो उन्होंने हाथ के अंदर पांच अंगुलियों दी और पांच अंगुलियों के अंदर ये अंगुस्थ जो है ये सबसे छोटा उन्होंने दिया लेक्चिन अरे आप बार्टी उठाएं आप थेला उठाएं आप कोईशी भी चीज उठाएं बिना अंगुटे के सपोर्ट के आप नहीं उठा सकते देखें इन चारों अंगलियों से उठा के तो देखो एक बार उठा लेंगे दोरा सोरा उससे कोई बात नहीं और अंगुटे का सपोर्ट मिलने से इन चारों अंगलियों के अंदर नो गूनी सकती आ जाती है तो उस परमात्मा ने उस राम लल्ला ने उस भगवान ने उन हनुमान जी महराज ने आदमी की रसना इस तरह से करी है इसी तरह पाउं के अंदर करिये अरे उसकी लेला को देखो उसकी बनाई मूट्चियों को देखो आज पर्च्वी के उपर अर्बों घर्बों सर्बों जो गिंती नहीं इतने तरह के मनुश्यों की सकल एक शीक नहीं मिलती बताओ इससे बड़ा कोई विज्ञान है नहीं ओर ने कभी होगा अरे अगर दो जुड़ूआ भाई भी है तो भी कहीं ने कहीं फर्क उसने डाल दिया है अरे उसकी रत्ना को स्विकार करो उसने कहीं भी फर्क नहीं रखा और जितने मॉडल बनाए हैं मनुश्य के सब अलग-अलग सकल होगी कितनी सकले बनाई है उस करतार ने उस भगवान ने और मनुश्यों को छोड़ी आप इतने प्राणी है जो अपनी जानकारी में है और बहुत से अपनी जानकारी में नहीं है उनके अंदर भी हर एक की सकल के अंदर फर्क दिया है दूर से यूँ दिखती है कि सब भेड़ें एक सी होती है नहीं दूर से दिखती है कि सब गाएं एक सी होती है नहीं दूर से दिखती है कि सब छीडियाएं एक सी होती है नहीं किसी को हरे पंक लगाये है किसी को बहुत खुब सुरत बनाया है किसी को क्या बनाया अरे उनकी बनावट को देखो भगवान की बनावट को देखो जिनों ने एक एक चीज के अंदर सब के अंदर अलग-अलग है जो वो चीज दी है जिसको कोई विज्ञान ऐसा कभी नहीं कर सकता अगर ऐसा कर सकता था विज्ञान तो लाकों करोरों वर्ष पहले ही कर लेता ऐसा नहीं कर सकता अरे एक चुए के पांच शे बच्चे होते हैं बड़े होने के बाद में उनके सब के चेरे अलग-अलग होते हैं थोड़ा साथ भी फरक राग तो बताओ उस रचना कारने कैसे की इतनी बड़ी रचना कभी सोचो अपने दिल के अंदर कि वो कितनी बड़ी सकती है जिसने हर एक चीज के अंदर फरक रखा है कहीं पानी मिठा किया है कहीं पानी नमकीन किया है कहीं धर्ती डोलती है कहीं धर्ती छुट्या पड़ी रहती है कहीं ज्वाला मुखी फढ़ते हैं कहीं गलेसियर पिगलते हैं और कहीं 50 डिगरी तापमान में आदमी रहता है और कहीं माइनस 30 के अंदर भी आदमी रहता है उसकी बनाई हुई चीजों पे कभी गोर करके देखो चक्कर आने लग जाएंगे चक्कर आने लग जाएंगे बोलो श्री हनमान जी माहराज की जै